सबसे पहले बात करेंगे सिव अब देखो सिव महादेव महादेव के बहुत सारे परियावाचि एँ भव, सूली, सूलपाणी, कपाली, संकर, कपर्दी, ससी सेखर, चंदर सेखर, विदू सेखर, चंदर मोली, चंदर चूड, रोद्र, उग्र, कामारी, गंगाधर, तो बहुत सारे हैं भी, अब इन्हें हम कैसे याद करेंगे भी, तो सिव को आप सब लोगों ने देखा है भी महादेव सिव की जो फोटो है, पिक्षर है, उसे आप सब लोग इमेज है, उसे सब ने देखा है, तो देखिए, एक बात तो आप याद रखिए भी, भव की बात करते हैं, सबसे पहले एक एक सब को उठा के चलेंगे और समझ के चलेंगे भव, जो संसार को चलाने वाले ह अब देखो सूली या सूल पानी, आपने महादेव के फोटो में देखा होगा, उनके हाथ में, महादेव के हाथ में क्या दिखाई देता है, सूल, तिरसूल दिखाई देता है, तो इसलिए उन्हें सूल, सूली या सूल पानी कहा जाता है, कपाली, कपाल की कपाल धारन करत क्या धारन करते हैं कपाल की माला धारन करते हैं इसलिए इन्हें क्या कहा जाता है क्या कहा जाता है इन्हें कपाली कहा जाता है किसकी माला धारन करने के कारण कपाल की माला धारन करने के कारण ठेक देखिए और सब समझते हैं मैनमेन सब्द हम लेके चलेंगे संकर इने कहा जाता है कपरदी इने कहा जाता है चलिए हम जैसे सब्द लेंगे सेखर चंदर सेखर विधू सेखर चंद्रमोली और चंद्रचूर ये सारे सब्द लेते हैं और ये सब किसके लिए आते हैं ये ये सब भगवान महादेव के लिए आते हैं अब देखें यहां से इने पहले समझना उपर वाले सब्द भी समझेंगे भी देखें चंद्रों विधुओं या ससी हो ये सब परियावाची होता है चंद्रमा का किसका परियावाची होता है ससी माने चंद्रमा चंद्र या विध विधू ये जो सब्द होते हैं ये किसके परियावाची होते ये सब परियावाची होते चंद्रमा के अब ये अगर सब चंद्रमा के परियावाची होते तो ध्यान से देखे ससी सेखर जिसके सिखर पर क्या है जिसके सिखर पर क्या है चंद्रमा है चंद्र सेखर चंद्रमा और सेखर माने सिखर के लिए आया है जिसके सर के उपर क्या सर के उपर कोन क्या धारन करते हैं चंद्रमा धारन करते हैं विधू भी किसको कहा गया है विधू हमारा चंद्रमा को कहा गया है इसलिए विधू सेखर और उसी से सब्द बनाए चंद्रमोली चंद्र को धारन दूराय फ нормально थे बहुत इससी से बनाएं तो सबसे पहले हम ने देखा भाव संसार को चलाने के कारण कहा जाता है पर यहां कि क्योंकि ये सर पर क्या धारण करते हैं चंद्रमा को धारण करते हैं इसलिए इन्हें क्या कहते हैं हम ससी सेखर चंद्र सेखर विदू सेखर चंद्र मोली चंद्र चूड नाम आता है चलिए और सब्द लेते हैं भी आगे इससे आगे चलते हैं हम देखे सिव को rudr या ługra कहा जाता है तो इसके बारे में भी बात आते है कि रudr क्यों कहा जाता है तो ऐसा बताया जाता है कि जब इनका मतलब जब वैसे तो और जनमा कहा गया है पर जब इनका जनम हुआ समझें पहले उग्र रूप दharan करते उग्र है ठीक तो ये समझ के चले आप कामारी तेको कामारी सब्द को देखना भई कामारी सब्द को आप देखना काम धन अरी से बनाए काम धन अरी काम के सत्रू है अरी माने सत्रू किसके सत्रू है काम के सत्रू है तो काम का सत्रू कोन है जिस पर काम देव का कोई प्रभाब पढ़ना पढ़ता हो को ने